इस वीडियो में मल्टी मीटर का यूज सिफ तोलर पैनल के आउटपूट वोल्टेज को जर्टिफाई करने के लिए किया गया है इसमें देखिए टोटल नंबर आफ सेल हैं कॉंट कीजिए एक, दो, तीन, चार, पांच छे, साथ, आठ, नो, दस और एक सेल का आपको ओपन सर्कीट वोल्टेज बता हैं, 0.6 है तो इस अनुसार कितना हो गया, 10 सबुन, 0.6 तो लगभग 6 वोल्ट के आसपास होना चाहिए एकुरेट तो नहीं आएगा, टेंपरेचर के कारण इसका वोल्टेज डाउन हो जाता है तो 6 वोल्ट से थोड़ा कम ही आएगा तो चलिए हम दोग इसको अब मल्टी मीटर से कनेक्ट कर देखते हैं कि सही में इसका वोल्टेज 0.6 आ रहा है या नहीं देखिए अब सोलर पैनल को मल्टी मीटर से कनेक्ट कर दिया है पैरलल कनेक्शन ठीक है प्लस का प्लस और मैनस का मैनस से कर दिया है यह प्लस है यह मैनस है अब देखिए कल्कुलेशन के नुसार हम लोगो 6 वोल्ट आड़ा था लेकिन यह थोड़ा कम आ रहा है क्योंकि टेमपरिचर जब इंक्रीज कर जाता है तो यह आपको आड़ा 5.4 वोल्ट तो इससे आप एक मोटा मोटी आडिया लिकाल सकते है कि आपके सोलर पैनल का वोल्टेज कितना होगा बिना मल्टिमीटर से अब चलिए यह काफी छोटा पैनल है इसके बारे में भी देख लें कि इसका वोल्टेज कितना आ रहा है होता है तो यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ हाट नो दस ग्यारा है तो टोटल इसमें एलेवन सेल है और एक सेल का वोल्टेज कितना होता है पॉइंट शिक्स तो एलेवन गुना पॉइंट शिस हो गया सिक्स पॉइंट शिक्स वोल्ट के आसपास तो कम से कम छे वोल्ट तो देना ही चाहिए यहां पर भी टोटल सेल स्रीज में नहीं कनेक्टर है तो चलिए मल्टी मीटर से इसको कनेक्ट करके देखते हैं इसका भी यह वायर है फ्रेंट देखिए कल्कुलेशन के नुसार आ रहा था इस सोलर पैनल का वोल्टेज 6.66 लेकिन यह आ रहा है 5.60 तो यह प्योर चैनिज सोलर पैनल है लेकिन फिर भी देखिए लगभग उसी के आसपास आ रहा है तो आपको यह मैं बता रहा था कि आप इस एक आईडिया निकाल सकते हैं कि हां बिना मल्टी मिटर का वोल्टेज देखा जा सकता है लगभग इ सेर करें थैंक यू